तो hey guys welcome to UPSC CDS so I think ये लास्ट वीडियो होगी 2023 की और इस बार मैंने यूट्यूब पे ज़्यादा अच्छा नहीं किया। लेकिन 2023 में मैंने जो हासिल किया वो काफ़ी ग्रेट था और मैं काफ़ी सेटिस्फाइड हूँ अपने 2023 के पूरे परफॉर्मेंस से। लेकिन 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 मैंने 2022 के लास्ट में एक वीडियो डाली थी, वो ये है my failure of C D S twenty twenty two मतलब सी डी एस का नहीं था, पूरे 2022 में मैंने जितने भी एग्ज़ाम दिए थे उनका फेलियर था। गलती से भाई के में आ रही थी तो फिर मैंने उससे फ़ोन ले लिया। और 2022 में जो फेलियर था CGL में फ़ेल हुए। मेंस में CDS का रिटर्न क्लियर हुआ था एसएससी में फ़ेल हुए E S I C M T S का प्री निकला था, मेंस में फेल हुए। और उस साल में मैं लगभग मैंने दस ग्यारह एग्ज़ाम दिए थे जो जिनमें मैं फ़ेल हुआ था। ये देखिए।
पास हो जाऊँगे। कट ऑफ जो है नॉर्मल जाएगी तो। एस बी I P O जो है अठारह दिसंबर को दिया था, उसमें भी फेल है। तो तकरीबन मैंने दस बारह एग्ज़ाम दिए हैं और सब में ही फेल हुए हैं। प्रीलिम।
और सही बात है, प्रीलिम्स निकल जाता है तो मेंस रह जाता है, मेंस निकल जाता है तो कहीं और रह जाते हैं, कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं मिस्टेक होती ही रहती है। और अगर आप CDS की प्रिपरेशन कर रहे हैं ना तो आपको मेंटली प्रिपेयर भी होना पड़ेगा अपने फेलियर के लिए, क्योंकि CDS में फ़ेल होना बिल्कुल आम बात है, बहुत ज़्यादा। लेकिन 2022 में जो मैंने मेहनत करी थी, आप लोग समझिए आपने 2023 में पूरी मेहनत करी होगी, ठीक है, मान लीजिए, तो बस वहाँ पे आके ख़त्म नहीं करना है, उसको और बढ़ाना है और बढ़ाना है। लिटरली जब हम फेल हो जाते हैं तो हमारे मेहनत करने का और बढ़ता है और बढ़ता है और बढ़ता है, लेकिन एक टाइम पे आके हम इतनी बार फेल हो जाते हैं कि पढ़ने का मन ही नहीं करता। वहाँ आपको रोकना है, थोड़ा सोचना है और फिर उसके बाद में फिर से शुरुआत कर देनी है, वहाँ रुकिए मत पूरी तरह से। अगर आप 2023 में आपका किसी रीज़न की वजह से आप फेल हो गए हैं या फिर कुछ ना कुछ सिलेक्शन नहीं हुआ है कहीं भी, तो घबराने वाली वाली कोई भी बात नहीं है, 2024 में हो जाएगा। मैं तो बस यही कहना चाहूँगा कि मैंने खुद गड़बड़ करी है। गड़बड़ से सेंस मेरा एसएससी, बैंक, CDS तीनों की तरफ गए हैं, और जो कि नॉर्मल हर स्टूडेंट करता है। लेकिन इनके साथ में ही कुछ गलतियाँ वहाँ हो जाती हैं, जैसे लेखपाल का एग्ज़ाम था, यूपी लेखपाल का, तो वहाँ मैंने ज़ीरो परसेंट भी ट्राई नहीं किया था। प्री देने के बाद में, पैट के एग्ज़ाम देने के बाद मैंने वहाँ पे तैयारी नहीं करी, फॉर्म भी नहीं भरा था, क्योंकि जो बिल्कुल आउट ऑफ सिलेबस है उनको देने का कोई मतलब ही नहीं बनता है। अब जैसे आप CDS के साथ में CGL करेंगे तो चल जाएगा, चल जाएगा, चलने लायक है, बिल्कुल है। लेकिन CDS और CGL के साथ में बैंक चलाना ये बहुत मुश्किल नहीं है, बट मुश्किल है, ठीक है। आई I mean वो पजल वाली बात मैं कर रहा हूँ, और रीजनिंग का जो सिलेबस है वो बिल्कुल अलग हो जाता है। जैसे अभी जो है CGL का एग्ज़ाम जो है अक्टूबर में होगा लगभग मेंस, ठीक है, और लेकिन उससे पहले आप बैंक के एग्ज़ाम ज़रूर दे सकते हैं अगर आपके पास टाइम है तो। लेकिन 2023 में तो टाइम नहीं था, 2022 में भी बिल्कुल टाइम नहीं था, तो वो सब गड़बड़ें हुई थी। तो 2024 के लिए ना अपना एक टारगेट फिक्स कर लीजिए मैं सीरियसली बताऊँ, मैंने 2022 के लास्ट में जो ये वीडियो बनाई थी, आप इसको ज़रूर देखिए, इसमें मैं कितने एग्जाम्स में फेल हुआ हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, ठीक है। 12 दिसंबर के आसपास मैंने प्री एग्जाम दिया था 2022 में। अब जो है सीजीएल का मेंस पे मेरा फोकस ज़्यादा था वहाँ पे, क्योंकि वैकेंसी भी बहुत ज़्यादा थी और कहीं ना कहीं मैं एसएसबी से इतना टूट चुका था कि बहुत ज़्यादा स्किन आउट होने के बाद ऑब्वियसली, क्योंकि एक तो इतनी ज़्यादा चौथे अटैम्प्ट में जाके सीडीएस का रिटर्न क्लियर हुआ, फिर एसएसबी में स्किन आउट होके आ जाना अपने आप में बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड था मेरे लिए। और उससे पहले सीजीएल मेंस में मैं इसलिए फेल हुआ क्योंकि मैं एसएसबी की तैयारी कर रहा था। तो 2023 का जब मुझे मौका मिला तो मैंने जो है सीडीएस को थोड़ा सा ऐसे सोच लिया कि पहले मैं सीजीएल दूंगा, उसके बाद मैं सीडीएस दूंगा। लेकिन सिचुएशन ऐसे आई कि मन इतना भर गया कि सीडीएस की तैयारी मैंने एक्स्ट्रा जो सात मार्च को एग्जाम था सीजीएल का, वो इतना अच्छा चला गया कि फिर पढ़ने का मन ही नहीं करा सीडीएस के लिए। फिर उसके बाद मैं आंसर की आई तो, तो बिल्कुल ही पढ़ाई बंद हो गई, क्योंकि उससे पहले सीजीएल के एग्जाम सात मार्च तक इतना पढ़ लिए थे तो लग रहा था कि हाँ पूरे टाइम का ही पढ़ लिया। और बात सही भी है, आप ना बस एक एग्ज़ाम पेपर प्यार पेपर निकाल लीजिए, उसके बाद में आपको पढ़ने की ज़रूरत है, पर अपने हिसाब से पढ़ लीजिए, जो मन कर रहा है वो कर लीजिए। और यहाँ पे गाइस लोग, मतलब मेरे को लगता है कि मैं एक बेस्ट जॉब कर रहा हूँ यहाँ पे, है ना। सैटरडे संडे छुट्टी है, ऑफिस भी अच्छा है, साफ़ सफाई ठीक बहुत अच्छी है, खाना पीना सारी चीज़ें बेस्ट हैं। घर से 500 किलोमीटर दूर है, लेकिन ये इतना भी दूर नहीं है जितना अगर मैं सीडीएस में लग जाता तो हो जाता। हाँ, अगर मैं सीडीएस में लगता तो मेरी संतुष्टि थोड़ी और लेवल की होती, क्योंकि ड्रीम तो था ही, एयरफोर्स है भी अभी भी, लेकिन आपको सीडीएस की रियलिटी भी पता होनी चाहिए कि उसमें सक्सेसफुल होने का चांस बहुत ही ज़्यादा कम है। तो 2024 के लिए आप सभी को मैं गुड लक कहना चाहता हूँ। अपनी प्रिपरेशन को बहुत अच्छे से करिए। और हम हर बार ही ये सोचते हैं कि इस साल हम सीडीएस निकाल लेंगे, इस साल में जॉब लेनी है, इस साल में जॉब लेनी है, इस साल के एंड तक जॉब लेनी है। कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि नहीं ले पाते हैं। 2022 के एंड तक ना मैं भी यही सोचता था, 2000 उसमें भी यही सोचा था, इसमें भी यही सोचा था, 20 में भी, 21 22 सारे निकल जाते हैं। फाइनली 23 में आके हुआ। बस आप जो अपनी गलतियाँ बार-बार दोहरा रहे हो ना, उस पर मत करिए। एक आपका फिक्स टाइम टेबल होना चाहिए। अगर आप जीएस पढ़ रहे हैं, इंग्लिश पढ़ रहे हैं, मैथ्स पढ़ रहे हैं तो ठीक है, लेकिन अगर आप केवल जीएस ही पढ़ते जा रहे हैं, मैथ्स और इंग्लिश जो आपका वीक है वो ही नहीं पढ़ रहे हो, तो दिक्कत वाली बात है। यहाँ पे अपने आप को रोकिए और सब सब्जेक्ट को बराबर टाइम दीजिए, और जो आपका कमज़ोर है उसको ऑब्वियसली ज़्यादा टाइम देना चाहिए। मैं पता नहीं क्यों जब भी ऐसे कुछ बोलने की कोशिश करता हूँ तो मुझे ऐसा लगने लग जाता है कि मैं ज़्यादा ज्ञान दे रहा हूँ, तो सॉरी उसके लिए, है ना। बस आप रुकिए मत और 2024 में भी पूरी जी जान लगा दीजिए फाइनल, बस इतना कहना चाह रहा हूँ। बेस्ट ऑफ लक और जय हिंद, जय भारत, बाय।